जय मसीह की एंड गुड मॉर्निंग। आज सुबह हम प्रभु के वचन पर मनन करेंगे। उससे पहले एक क्षण निकालकर मैं प्रभु को धन्यवाद देती हूँ, क्योंकि आप में से बहुत से भाई बहनों का मैसेज मेरे पास आता है और उसको पढ़कर मैं प्रभु में आनंदित हूँ ये जानकर कि ये डेली डिवोशन आपके आत्मिक जीवन को और बलवंत कर रहा है। प्रभु को सारा आदर और महिमा मिले। आज से लेकर कुछ दिन तक हम एक टॉपिक पर सीखेंगे और विषय ये है, पवित्र आत्मा हमारे जीवन में कैसा काम करता है, या फिर हम उसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि एक मसीही के जीवन में पवित्र आत्मा की क्या भूमिका है। और उसके लिए हम लोग पढ़ेंगे यूहन्ना का सुसमाचार चौदहवीं अध्याय और उसकी छब्बीसवीं आयत, the gospel of John chapter 14 verse 26। यहाँ पर हम पढ़ते हैं, परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा, वो तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें स्मरण कराएगा। यहाँ पर दो तीन बातें लिखा है पवित्र आत्मा के बारे में, लेकिन हम लोग सिर्फ एक ही बात पर आज फोकस करेंगे और वो है पहला लाइन का कुछ शब्दों में ही हम लोग उसको पा सकते हैं, परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा। तो पवित्र आत्मा कौन है? पवित्र आत्मा हमारे जीवन में एक सहायक का रोल प्ले करता है। देखिए, पवित्र आत्मा स्वयं परमेश्वर है और पवित्र आत्मा हमारे साथ है। जब पवित्र आत्मा हमारे साथ है, वचन हमको सिखाता है कि पवित्र आत्मा का दूसरा नाम सहायक है, मददगार है। हमारी आत्मिक जीवन को हम लोग हमारे बल या ताकत से हम आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। हमें पवित्र आत्मा की मदद की ज़रूरत है। हमारे जीवन के हर एक क्षेत्र में, चाहे वो आत्मिक क्षेत्र हो या वो हम लोग संसार में करने वाले काम हो, हर एक एरिया में हमें पवित्र आत्मा की मदद की ज़रूरत है। कुछ कुछ बातें एग्जाम्पल के लिए मैं रखना चाहती हूँ, जैसे हम लोग को एक पवित्र जीवन जीना है तो पवित्र आत्मा की मदद के बिना हम नहीं कर सकते हैं। पवित्र जीवन जीने के लिए भी हमें पवित्र आत्मा की ज़रूरत है। शैतान से लड़ने के लिए, शैतानी ताकतों के खिलाफ लड़ने के लिए, या एक प्रभावशाली और अनुशासित प्रार्थना का जीवन जीने के लिए पवित्र आत्मा की मदद की ज़रूरत है। वचन पर ध्यान करने के लिए कैसे मनन करना है, इसके लिए भी पवित्र आत्मा हमारी मदद करेगा। प्रलोभन के ऊपर जय पाने के लिए हमें पवित्र आत्मा की ज़रूरत है। देखिए, हमारी आत्मिक जीवन के हर एक एरिया में हमें पवित्र आत्मा की हेल्प की ज़रूरत है। यहाँ पर वो सीमित नहीं है। हमारे रोज के जीवन में जो हम लोग संसार में काम करते हैं, फॉर एग्जाम्पल हम गाड़ी चलाते होंगे या खाना पकाते होंगे, या हम लोग एक माँ है, एक पिता है, हस्बैंड है, वाइफ है, हर एक एरिया में हमें पवित्र आत्मा की मदद की ज़रूरत है। फॉर एग्जाम्पल, अभी गाड़ी चलाने जा रहे हो, हम हर दिन तो गाड़ी चलाते हैं, लेकिन फिर भी चलाने से पहले हमें बोलना है, पवित्र आत्मा आप मेरे साथ रहना, आप मेरी मदद करना। कुछ भी करते हैं, आप ऑफिस जाते हैं, हो सकता है आप एक नर्स है, आप एक इंजीनियर है, पुलिस है, हो सकता है हम लोग सेवकाई में है, कुछ भी हम करें, किसी से हम बात करें या कोई निर्णय लेना है, कोई डिसीजन लेना है, हमें पवित्र आत्मा की मदद की ज़रूरत है। तो हमारे जीवन में हमें ये एक आदत बनाना है, कुछ भी हम करें, हमारे मुंह से, हमारे दिल से ये प्रार्थना निकलना चाहिए कि Holy Spirit हेल्प मी, पवित्र आत्मा आप मेरी मदद करना। और जब हम मदद को मांगेंगे तो निश्चय पवित्र आत्मा हमारी मदद करेगा और जितनी भी कठिन काम है पवित्र आत्मा हमारे लिए वो आसान कर देता है। तो हमें हमारे बच्चों को भी ये सिखाना है कि पढ़ाई से पहले वो लोग प्रार्थना करें कि पवित्र आत्मा मेरी मदद करना, ताकि ये कठिन बातों को मैं सीख पाऊं, और निश्चय पवित्र आत्मा सारी बातें हमारे लिए आसान कर देगा। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए धन्यवाद। प्रभु धन्यवाद कि आपने हमें पवित्र आत्मा का दान दिया है। प्रभु पवित्र आत्मा आप हमारी मददगार है, हमारी हर एरिया में हमें मदद की ज़रूरत है। प्लीज़ हेल्प अस लॉर्ड, हमारी मदद करना प्रभु जी, एक पवित्र जीवन जीने के लिए, हम जो भी करते हैं प्रभु जी उसको अच्छी रीति से करने के लिए पवित्र आत्मा आप हमारा हेल्प करना। प्रभु आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, इसलिए धन्यवाद। सारा आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। गॉड ब्लेस you all. जय मसीह की।